जय माता दी दोस्तों, आज हम बात करेंगे कन्या राशि अक्टूबर 2019 पहले सप्ताह के बारे में। जानेंगे एक तारीख से लेके सात तारीख तक का समय आपके लिए कैसा रहेगा, किस प्रकार से ग्रहों का गोचर आपके जीवन में बदलाव लेकर आएगा। तो आइए शुरुआत करते हैं एक तारीख से। चंद्रमा आपके धन भाव से गोचर करेंगे। दिन अति उत्तम साबित होगा। इस दिन पर आपको बड़ा धन लाभ होगा। आपकी आमदनी इस दिन आपके पास आएगी। ये समय खर्चों पर नियंत्रण लगेगा और धन जुड़ने की स्थिति पूरी तरीके से नजर आ रही है। अपनी आर्थिक तंगी को समाप्त कर आपको अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के नए जरिए भी आपको मिल पाएंगे। रुका फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। आपकी वाणी में मिठास होगी। लोगों को आकर्षित कर पाओगे। ये समय मित्रों के बीच उठना बैठना भी आपके लिए संभव है। साथ ही साथ परिवार में कोई बड़ी खुशखबरी भी जरूर प्राप्त होगी। विद्यार्थियों के लिए भी दिन उत्तम साबित होगा। हर प्रकार से पहला दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। अगर आपकी आमदनी नहीं है, नौकरी से वंचित हो, तो एक तारीख को आपकी आमदनी की शुरुआत हो सकती है। अब बात करते हैं दो, तीन और चार तारीख एक बजे तक के समय की। चंद्रमा आपके पराक्रम क्षेत्र से गोचर करेंगे। आपके पराक्रम में बढ़ोतरी होगी। शारीरिक ऊर्जा बढ़ेगी। चंद्रमा और बृहस्पति का गज केसरी योग का निर्माण होगा। राष्ट्रीय जीवन व्यतीत करने का मौका मिलेगा। इच्छाओं की पूर्ति होगी। भाग्य का साथ मिलेगा। ये दिन विद्यार्थी भी पढ़ाई में फोकस कर पाएंगे। विद्या ग्रहण करने की क्षमता बढ़ेगी। बृहस्पति देव विद्या ग्रहण करने की क्षमता को बढ़ाएंगे और चंद्रमा एकाग्रता को बढ़ाएंगे। दोनों की युति आपके फ्यूचर के लिए बहुत ही अच्छी साबित होगी। अपने फ्यूचर को लेकर कोई प्लानिंग करना चाहो तो इस समय में कर सकते हो। ये समय छोटी बहन भाइयों से और यात्राओं से विशेषकर लाभ की प्राप्ति होगी। अब बात करते हैं चार तारीख एक बजे के बाद का समय, पाँच और छह तारीख की। इस समय में आपको थोड़ा सा सावधान रहना होगा, खासकर माताजी की सेहत को लेकर। इस दिन चंद्र शनि का विष योग और चंद्र केतु का ग्रहण दोष लगेगा। माताजी की सेहत बिगड़ सकती है, उनके लिए आपकी भागदौड़ बढ़ सकती है या फिर अनबन की स्थिति बन सकती है। लड़ाई झगड़ों से दूर रहिएगा। कर्म क्षेत्र पर भी लड़ाई झगड़े इस दिन पर संभव हैं। इन दिनों पर आलस्य से घिरे रहोगे। काम करने की गति धीमी रहेगी। पैर की चोट, कमर का दर्द, सिर का दर्द आपको परेशान कर सकता है। दोस्तों, इन दिनों पर उपाय जरूर कीजिएगा। हालांकि आपकी सुख सुविधाएं बढ़ सकती हैं, लेकिन कमी भी संभव है। इस दिन पर कुछ ऐसे फिजूल के खर्चे आएंगे जिनके बारे में आपने विचार भी ना किया हो। अब बात करते हैं सात तारीख की। ये वो समय है जो आपको धन की वर्षा करवा सकता है। गुप्त धन की प्राप्ति होगी। शेयर्स, लॉटरी, सट्टे में इंटरेस्टेड लोगों के लिए समय बेस्ट साबित होगा। सात तारीख को चंद्रमा पंचम भाव से गोचर करेंगे। सात तारीख को चंद्रमा पंचम भाव से गोचर करेंगे। अचानक से धन आएगा। लाभ से भरा दिन होगा। निवेश करने से चार गुना मुनाफा होगा। नौकरी पेशा लोग भी आज के दिन अपनी आमदनी को पा सकते हैं। प्रमोशन के प्रबल योग बनते हैं। ये समय लव रिलेशनशिप के लिए भी बेस्ट साबित होगा। अगर विद्यार्थियों की बात करें तो इस दिन पर आपके लिए उच्च शिक्षा ग्रहण करने की क्षमता बढ़ेगी। पारिवारिक सुख प्राप्त होगा। गुरुओं का सपोर्ट मिलेगा और अगर किसी बात को लेकर परिवार की सहमति चाहिए वो भी आपको मिल पाएगी। आपको संतान सुख भी मिलेगा। ये समय दाम्पत्य सुख में वृद्धि होगी। दिन आपके लिए रोमांटिक साबित होगा। रुके हुए सरकारी काम चुटकियों में पूरे होंगे। मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी। हर तरीके से मन आपका प्रसन्न रहेगा। अब बात करते हैं उपाय की। इस समय में आप माँ गौरी की आराधना करें, उन्हें लाल रंग के पुष्प अर्पित करें, उन्हें नारियल का भोग लगाएं, साथ ही माता को सफेद वस्त्र अर्पित करें। महागौरी की पूजा अर्चना करना बेहद ही कल्याणकारी होता है।
माँ आपके सभी बिगड़े काम बनाएगी। तो ये था कन्या राशि वालों के लिए अक्टूबर 2019 पहले सप्ताह के बारे में। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।